हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। iPhone यूजर्स के लिए काफ़ी ज़बरदस्त फीचर एप्पल ने निकाला है, जिसके बारे में आज आपको बताने वाला हूं। अगर आपका iPhone जो आपने बहुत ही ज़्यादा पैसे देकर मेहनत की कमाई से परचेज किया है और कोई चोर उसको कर लेता है चोरी, उसको कर देता है स्विच ऑफ, या वो किसी को मिल जाता है जो उसको स्विच ऑफ कर देता है, तब भी आप उसको ढूंढ सकते हैं स्विच ऑफ कंडीशन में भी। इसको कहते हैं iPhone findable after power off. तो यहाँ पे ये आपको नजर आ रहा है साफ तौर पे। इसको किस तरीके से आप एनेबल कर सकते हैं, इसका यूज क्या है, किस सिनेरियो में किस केस में चलेगा, क्या सिम कार्ड फेंकने के बाद ये चलेगा, कौन से कौन से आईफोन्स को सपोर्ट करता है, किस आईओएस वर्जन पे चलता है, इसको कैसे आप ऑन या ऑफ कर सकते हो, सारी चीजें इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को देखिए एंड तक ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे। तो सबसे पहले जान लीजिए दोस्तों इस सेटिंग को ऑन कैसे करना है। तो आपको इसके लिए जाना है अपने Phone के सेटिंग्स में, उसके बाद अपने एप्पल आईडी पे यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। एप्पल आईडी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नजर आएगा फाइंड माई, तो फाइंड माई पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नजर आएगा फाइंड माई iPhone, तो इस पे टैप कर लीजिए। यहाँ पे ये जो तीनों सेटिंग्स है, ये तीनों सेटिंग्स ऑन होने चाहिए, तभी ये फीचर जो है काम करेगा। और खासतौर पर find my network, find my network जो प्रोग्राम है एप्पल का, इसमें आप पार्टिसिपेट करेंगे तो आपका जो नेटवर्क है वो आपके iPhone को लोकेट करने में मदद करता है, even when it is power off या पावर रिजर्व मोड में भी आपका iPhone रहेगा। तो, तो यहाँ पे साफ तौर पे लिखा है अगर ये सेटिंग ऑफ रही तो वो फीचर काम नहीं करेगा। ये सेटिंग आपकी ऑन रहना चाहिए। इनफैक्ट तीनों सेटिंग ऑन रखिए, तभी आप अपने iPhone को जो है ढूंढ पाएंगे चोरी हो जाने पे, अगर वो पावर्ड ऑफ है तब भी। सेकंड पॉइंट यहाँ पे मैं जो बताना चाहता हूँ दोस्तों कि यहाँ पे अगर आपके iPhone को चुराने वाला उसमें से सिम कार्ड को निकाल के फेंक देता है, यहाँ पे सिम ट्रे है, ई सिम आपने नहीं लगाया, फिजिकल सिम आप यूज करते हो, इसको यहाँ से निकाल के फेंक देता है, तब ये कैसे फाइंड कर सकता है, इसको फाइंड कैसे करता है, ये तरीका समझ लीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा फाइंड कैसे करता है। यहाँ पे अगर आपका iPhone एयरप्लेन मोड में है, आपके iPhone में सिम नहीं है, तब भी ये जो सेटिंग है ये काम करेगी। ये काम करती है आपके Phone के वाईफाई और ब्लूटूथ की मदद से। यहाँ पे आपके Phone की जो लोकेशन है वो शेयर की जाती है दूसरे iPhone यूजर्स के साथ, जो उसको एप्पल के सर्वर्स तक पहुंचा देते हैं अपने इंटरनेट कनेक्शन की मदद से। और फिर आपके जो एप्पल आईडी है, क्योंकि आपका iPhone उससे लिंक्ड होता है, तो आपके फाइंड माई में उसकी लोकेशन जो है रिफ्लेक्ट कर दी जाएगी। यहाँ पे कोई भी खतरा नहीं है प्राइवेसी रिलेटेड, क्योंकि जिन iPhone यूजर्स की मदद से ये चीज़ किया जाता है ना उनको आपके बारे में पता है ना आपको कभी उनके बारे में पता होगा। एक रैंडम आइडेंटिफायर रहता है, उसकी मदद से ये चीज़ जो है इसकी लोकेशन को एप्पल के सर्वर्स पे अपलोड किया जाता है, जो सिर्फ और सिर्फ आपके ही फाइंड माई एप्लीकेशन के अंदर दिखाएगा। यहाँ पे तीसरा पॉइंट जो मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों कि आप इसको फाइंड करेंगे तो करेंगे कैसे। तो आपके iPhone में अगर आपके पास और एक iPhone हो, मैक हो, कुछ भी हो, उसमें जा सकते हैं, या आपके किसी फ्रेंड के पास iPhone है उसमें जा सकते हैं। उसमें आपको फाइंड माई में जाना है। अगर आपके पास कोई एप्पल का प्रोडक्ट है, iPhone है, आईपैड है, आईमैक है, उसमें जाके जो डिवाइस की लिस्ट होती है आपकी यहाँ पे डिवाइसेस पे टैप कर लीजिए और इसके अंदर से आपको डिवाइस जो है सिलेक्ट कर लेना है और उसकी जो लोकेशन है वो आपको बता देगा, even if it is powered off. और यहाँ पे अगर आपका iPhone नहीं है, आपके पास कोई भी एप्पल प्रोडक्ट नहीं है, तो किसी फ्रेंड के पास होगा, किसी जान पहचान वाले के पास होगा, उसके बाद जाइए और उसको बोलिए यहाँ पे मी पे क्लिक करने। मी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस पेज पे आप आ जाएंगे जहाँ पे नीचे आपको चले जाना है और यहाँ पे आपको नजर आएगा हेल्प अ फ्रेंड। तो हेल्प अ फ्रेंड पे टैप करेंगे तो इस तरीके से आप अपने फ्रेंड के Phone से अपने Phone को ढूंढ पाएंगे। हेल्प अ फ्रेंड पे जब आपके फ्रेंड टैप करेंगे उसके बाद यहाँ पे उनको उनके एप्पल आईडी में साइन करना पड़ेगा उनके ही Phone के अंदर, और फिर वो आपकी मदद बड़े ही आराम से कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ और पॉइंट बताना चाहता हूँ दोस्तों, जब कभी कोई आपका Phone चुराएगा और उसको करने की कोशिश करेगा Power Off, तो यहाँ पे उसको भी ये ऑप्शन नजर आएगा कि iPhone Findable After Power Off, तो इस पे वो टैप करके इसको टेम्पररीली ऑफ कर सकता है इसकी फाइंडिंग और फिर आपके Phone को बंद कर सकता है। लेकिन जब कभी वो Phone ऑन होगा तब ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। यहाँ पे साफ तौर पे ये चीज़ भी लिखी है। तो वो अगर चुराने के बाद इसको ऑफ भी कर देता है और फिर से कभी भी ऑन करता है उसको यूज करने के लिए, तब वो आपको वापस से जो है नजर आ ही जाएगा। अब दोस्तों मैंने इस वीडियो में आपको काफी सारी इन्फॉर्मेशन दे दी, इस फीचर को आपको यूज कैसे करना है, किस सिनेरियो में ये काम करेगा, कब काम नहीं करेगा, क्या इसको ऑफ किया जा सकता है, किस तरीके से इसको ऑन करना है और आपको यहाँ पे क्या-क्या जो है इसमें फैसिलिटी मिलने वाली है, ढूंढना कैसे है फ्रेंड के Phone से, हर चीज आपको बता दिया। अब यहाँ पे दोस्तों मैं इसके बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ आपको, क्योंकि आपके Phone पे ये चलना ज़रूरी नहीं है। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखिए ताकि आपको सारी बातें क्लियरली समझ में आ जाए। ये वीडियो मैं यहीं पे खत्म कर दिया होता, लेकिन Instagram पे क्योंकि मैं आजकल जो है शॉर्ट वीडियोस जिसको रील बोलते हैं Instagram पे वो बना के डाल रहा हूँ, तो वहां पे किसी ने इसी वीडियो के नीचे कॉमेंट किया था कि भाई मेरे iPhone 12 मिनी के ऊपर ये चीज़ नहीं चली। तो यहाँ पे मेरा iPhone 12 मिनी है और यहाँ पे मैं यही चीज़ आपको जो है 12 मिनी पे दिखा देता हूँ। देखिए 12 मिनी है और आपके सामने नजर आ रहा है इसके अंदर यही वाला फीचर, ये देख लीजिए पीछे से, दिस इज iPhone 12 mini. तो ऐसा क्यों हुआ है ये बताने के पहले मैं आपसे एक चीज़ बोलना चाहता हूं कि जो शॉर्ट वीडियोस है जो मैं Instagram के लिए बना रहा हूं वो मैं यूट्यूब पे भी डालने का सोच रहा हूं और इसी चैनल पे डालने का सोच रहा हूं, क्योंकि मैंने आप लोगों से एक सवाल पूछा था कम्युनिटी पोल के अंदर, जो लोग सब्सक्राइब है चैनल को उनको वो सवाल जो है दिखाया होगा। आप लोगों ने वोट किया, ग्यारह बारह हज़ार लोगों ने वोट किया और उसमें से मैक्सिमम लोगों ने इस फेवर में वोट किया कि इसी चैनल के ऊपर शॉर्ट वीडियोस डाले। तो मैं iPhone रिलेटेड ही कंटेंट डालने वाला हूं, कोई छिचोरापन तो करने वाला नहीं, तो आपको मजा ही आएगा वो वीडियो देखने में, तो उसको भी जो है आप देखा करना जब भी आपको वक्त मिले। शॉर्ट वीडियोस डाल रहा हूं, इसका मतलब लॉन्ग फॉर्म वीडियोस नहीं डालूंगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लॉन्ग फॉर्म वीडियो जो रोज आती है वो तो इंशाल्लाह आती रहेगी, साथ साथ बीच में शॉर्ट की वीडियोस देख के भी आप थोड़ा और एंटरटेन होंगे और आपको नॉलेज ही मिलने वाली है उससे। तो यहाँ पे दोस्तों ये फीचर आपके Phone पे अगर नहीं चल रहा है तो उसका नंबर वन रीजन है कि आपका iPhone जो है वो चल रहा है iOS 14 पे। जैसे यहाँ पे मेरा iPhone 11 है, इसको जब मैं Power Off की स्क्रीन पे लेके जाता हूँ तो वहां पे वो ऑप्शन नजर नहीं आता, क्योंकि ये iOS 15 का फीचर है। तो आपको मेक श्योर करना है कि आपका iPhone जो है वो iOS 15 पे अपडेटेड है। सेकंड चीज दोस्तों, जो iOS 15 पे अपडेट करने से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपके पास मिनिमम कम से कम iPhone 11 होना चाहिए। iPhone 11 यानी कि A13 Bionic, A13 Bionic से पहले वाले जितने भी चिपसेट वाले iPhone है, जैसे iPhone 10R है, iPhone 10s, 10s Max है, या उससे पुराना कोई भी iPhone है, iPhone 10 हो, iPhone 8 हो, iPhone 6s या iPhone 7 हो, इसमें से किसी में भी ये फीचर काम नहीं करेगा। तो ये फीचर को काम करने की रेंज है iPhone 11 से लेके iPhone 13 प्रो की सीरीज या iPhone 13 की सीरीज, जिसके बीच के भी फोन्स के अंदर ये फीचर काम करेगा, जैसे iPhone 12 की पूरी सीरीज। तो कैसा लगा दोस्तों एप्पल का ये नया फीचर जिसमें आपका Phone जो है चोरी हो जाने के बावजूद आप उसको ढूंढ सकते हैं, स्विच ऑफ हो जाने के बावजूद आप उसको ढूंढ सकते हैं, चोर अगर उसका सिम कार्ड निकाल के फेंक देता है उसके बावजूद आप उसको ढूंढ सकते हैं। मुझे कमेंट्स में लिख के जरूर बताइए और शॉर्ट्स के बारे में जो मैंने इन्फॉर्मेशन दिया उसके बारे में भी आप अपनी राय जो है पेश कर सकते हैं। लेकिन अभी के लिए फिलहाल मेरा प्लान है इसी चैनल पे शॉर्ट्स को बीच बीच में डालने का। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद आएगा उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.